हेलो साथियों, welcome to UP exams Wallah. UP exams Wallah में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज हम उत्तर प्रदेश के police प्रणाली में जो रैंक होती है उन सब के बारे में बात करेंगे। साथियों, आज आते हैं हम लोग इस पे देखते हैं स्टेट लेवल पे सबसे बड़ा अर्थात राज्य का सबसे बड़ा police अधिकारी होता है, इसे हिंदी में कहते हैं police महानिदेशक। ये राज्य का सबसे बड़ा अधिकारी होता है police महानिदेशक। police महानिदेशक पूरे police राज्य की इसके अंतर्गत आती है। इंग्लिश में इसको कहते हैं डायरेक्टर जनरल ऑफ police अर्थात डीजीपी, है ना। डीजीपी सीनियर आईएएस अधिकारी होता है, इसको कई सालों का अनुभव होता है। आईपीएस अधिकारी होता है, आईएएस नहीं, सीनियर आईपीएस अधिकारी होता है। अब होता क्या है कि ये जिले का सब सॉरी देश प्रदेश का सबसे बड़ा अधिकारी है police का। इसके बाद हमारे police, हमारे जो राज्य है उसको स्टेट के बाद जोन में बांटा गया है। तो उत्तर प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो उत्तर प्रदेश को आठ police जोन में बांटा गया है, है ना, आठ police जोन में बांटा गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में कितने जोन हैं तो आप कहिएगा कि उत्तर प्रदेश को आठ जोन में बांटा गया है। अब जो एक जोन का मुखिया होता है, सबसे ऊपर police महानिदेशक डीजीपी, इसके बाद इसके नीचे जो आता है जोन के मुखिया के रूप में वो होता है एडीजीपी। क्या होता है? एडीजीपी, अर्थात इसको कहते हैं सहायक police महानिदेशक। क्या बोलते हैं इसको? सहायक या अतिरिक्त police महानिदेशक, अर्थात additional additional director general of police. मेरी बात को समझिएगा, additional director general of police इसको बोला जाता है, अर्थात एडीजीपी। ये हमारे प्रदेश में आठ तक हो सकते हैं क्योंकि आठ police जोन है, आप इस बात को समझिएगा। इसके नीचे फिर आती है हमारी police रेंज, है ना, अठारह police रेंज है हमारे उत्तर प्रदेश में। कितनी है? अठारह police रेंज है। आप लोग इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। हमारे उत्तर प्रदेश में जितने मंडल है उतनी police रेंज है। एडीजीपी भी आईपीएस अधिकारी होता है। फिर इसका जो मुखिया होता है police रेंज का, वो होता है आईजी या डीआईजी। क्या होता है? आईजी अर्थात इंस्पेक्टर जनरल ऑफ police या आईजीपी, वैसे आईजी ही कहते हैं, इंस्पेक्टर जनरल अर्थात महानिरीक्षक, है ना, इसको बोलते हैं हिंदी में महानिरीक्षक, इंस्पेक्टर जनरल, इंस्पेक्टर जनरल अथवा, है ना, अगर, है ना, अथवा या इसके साथ भी हो सकता है डीआईजी, है ना, डीआईजी डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल अर्थात police उप महानिरीक्षक, है ना, उप महानिरीक्षक इसको कह सकते हैं। और ये दोनों भी आपके क्या होते हैं भाई साहब? आईपीएस अधिकारी होते हैं। आप इस बात को समझिए। इसके बाद जिला आ जाता है, है ना, इसके बाद जिला आ जाता है अर्थात डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। और अगर उत्तर प्रदेश की हम लोग बात करें तो आप सब जानते हैं पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट हैं। पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट में से सात डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां कमिश्नरेट प्रणाली लागू है। और कमिश्नरेट को अभी छोड़ दीजिए क्योंकि इसमें अलग सिस्टम होता है, इस पर फिर किसी दिन बात करेंगे। सामान्य जो बाकी के अड़सठ जिले हैं हम उनकी बात कर रहे हैं। तो जिले का सबसे बड़ा अधिकारी होता है एसएसपी।
या फिर एसएसपी या फिर एसपी, है ना। एसएसपी सीनियर अधिकारी होता है, आमतौर पे बड़े-बड़े जिलों में एसएसपी होते हैं, छोटे जिलों में एसपी होते हैं। हालांकि ये भी, ये दोनों भी आईपीएस होते हैं ना, ये दोनों भी क्या होते हैं, आईपीएस अधिकारी होते हैं। एसएसपी के नीचे आता है आपका एडिशनल एसपी या फिर डिप्टी एसपी, है ना। इसके नीचे अब होता क्या है कि एक जिले को कई सारे सर्किल में डिवाइड कर दिया जाता है, है ना, या कई सारे खंड में, जिसको सब डिवीजन कह सकते हैं, उसमें डिवाइड कर दिया जाता है। और इस पे इसका जो मुखिया होता है उसको बोलते हैं डिप्टी एसपी, है ना, या डीएसपी। लेकिन उत्तर प्रदेश में डीएसपी बनाने की परंपरा नहीं है। उत्तर प्रदेश में डीएसपी रैंक जो होती है उसको हम लोग कहते हैं सीओ, अर्थात सर्किल ऑफिसर, है ना। उसको क्या कहा जाता है, सर्किल ऑफिसर हमारे उत्तर प्रदेश में कहा जाता है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, है ना, सर्किल ऑफिसर सीओ। एक जिले को कई सारे सर्किल में बांटा जाता है, सर्किल मतलब कई सारे क्षेत्र में बांटा जाता है एक जिले को, मतलब एक जिले में चार पांच सीओ हो सकते हैं, एक सीओ के अंदर चार पांच थाने आ जाते हैं, तीन चार पांच थाने आ जाते हैं। तो सीओ, हालांकि एक कुछ राज्यों में इसको डीएसपी कहते हैं, बट हमारे उत्तर प्रदेश में इसको सीओ कहते हैं। फिर इसके नीचे आ जाता है आपका थाना। थाने का जो प्रमुख होता है, सीओ किस रैंक का होता है सर, ये आईपीएस भी हो सकता है, बट ज्यादातर राज्यों में और हमारे राज्य में ये पीपीएस अधिकारी होता है। पीपीएस का मतलब होता है प्रोविंशियल police सर्विस। हमारे उत्तर प्रदेश में अगर आप इसको देखोगे तो ये पीपीएस अधिकारी होता है, ठीक है। फिर इसके नीचे police स्टेशन आ जाता है और police स्टेशन का जो मुखिया होता है, है ना, police स्टेशन का जो मुखिया होता है उसको इंस्पेक्टर कहते हैं। उसकी रैंक क्या होती है, इंस्पेक्टर होती है। लेकिन इसे थाने में जो नाम दिया जाता है वो स्टेशन ऑफिसर या स्टेशन हाउस ऑफिसर, मतलब एसओ या एसएचओ, ती, तीन, अ, अ, स्टार अधिकारी होता है। एसओ या एसएचओ मींस स्टेशन ऑफिसर या स्टेशन हाउस ऑफिसर, ठीक है, ये इंस्पेक्टर होता है। इसके नीचे आता है सब इंस्पेक्टर, है ना, इसके नीचे आता है सब इंस्पेक्टर अर्थात एसआई, जिसे आप आमतौर पे दरोगा कह देते हैं। इसके नीचे आता है फिर आपका क्या आ जाता है, इसके नीचे आपका सब इंस्पेक्टर के नीचे, है ना, additional sub, sorry assistant sub inspector अर्थात एएसआई। एएसआई के नीचे आपका आ जाता है फिर हेड कांस्टेबल, है ना, हेड कांस्टेबल आ जाता है और हेड कांस्टेबल के नीचे आ जाता है आपका कांस्टेबल। क्या आ जाता है, कांस्टेबल, है ना, आरक्षी जिसे कहते हैं, कांस्टेबल आ जाता है। आप लोग इस बात को समझिए। अब मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूं, police का सबसे बड़ा अधिकारी होता है डीजीपी, ये स्टेट लेवल पर। इसके बाद आ जाता है एडीजीपी, है ना, एडीजीपी प्रदेश में आठ police जोन है तो आठ हो सकते हैं। इसके नीचे आपका आईजी या डीआईजी आ जाता है, ठीक है। इसके नीचे फिर आपका एसएसपी या एसपी आ जाता है, ठीक है। इसके नीचे फिर आपका क्या आ जाता है, आपका डिप्टी एसपी है ना, या डीएसपी जिसे कहते हैं, या फिर उत्तर प्रदेश में इसको सीओ कहते हैं, ठीक है। फिर इसके नीचे अगर आप बात करोगे मेरे दोस्त तो आपका क्या आ जाता है, इंस्पेक्टर आ जाता है, है ना, इंस्पेक्टर आ जाता है, इंस्पेक्टर, और फिर इसके नीचे आपका सब इंस्पेक्टर, और फिर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, और फिर हेड कांस्टेबल, और फिर आपका कांस्टेबल। तो सबसे नीचे कांस्टेबल होता है, आप लोग इस बात को याद रखिएगा। एक बार इनकी रैंक बता देता हूं, इसकी रैंक आईपीएस होती है, सीनियर आईपीएस, ये भी आपका आईपीएस होता है, आईजी डीआईजी भी आपके आईपीएस होते हैं, एसएसपी और एसपी भी आपके आईपीएस होते हैं, बट डिप्टी एसपी या सीओ ये पीपीएस अधिकारी होते हैं। क्या होते हैं? पीपीएस अधिकारी होते हैं, और ये राज्य police के अधिकारी होते हैं। तो मुझे लगता है आप लोग समझ गए होंगे। फिर से एक बार बता देता हूं, डीजीपी सबसे बड़ा है, प्रशांत कुमार हैं उत्तर प्रदेश के, वही पूछा जाएगा। फिर उसके बाद आठ police जोन है, police जोन का मुखिया एडीजीपी होता है, है ना, additional director general of police, ठीक है। फिर उसके नीचे आईजी, आईजी मतलब इंस्पेक्टर जनरल ऑफ police या फिर additional inspector general of police, अर्थात आईजी या डीआईजी होता है, ठीक है। फिर उसके नीचे आपका होता है, आपका याद रखिएगा कौन होता है, हाँ ये जो होता है ये dip, deputy inspector general of police होता है, ठीक है, आईजी और डीआईजी। फिर उसके नीचे एसएसपी या एसपी police महा, ये अगर हम इसकी बात करें एसएसपी क्या होता है, तो ये police अधीक्षक होता है, है ना, अपर police अधीक्षक और आपका police अधीक्षक होता है। डीएसपी आपका police उप police उपाधीक्षक, police उप अधीक्षक, संधि करेंगे उप और अधीक्षक की तो उपाधीक्षक हो जाएगा, ठीक है, या सर्किल ऑफिसर इसको बोलते हैं। तो इस प्रकार के ये रैंकिंग है, आप लोग इसको याद रखिएगा। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू. अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए वीडियो, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। बाकी कमिश्नरेट पे बात करेंगे अगली वीडियो में। Thank you.